पिछली क्लास में हमने बात की थी निलंबन क्या है और कोलाइडल विलयन क्या है। आज हम पढ़ेंगे कि मिश्रण के घटकों को अलग-अलग कैसे करें, उनका पृथक्करण कैसे करें। तो स्टार्ट करते हैं। हमने ये पढ़ा है कि जितने भी प्राकृतिक पदार्थ हैं वो रासायनिक तौर पर शुद्ध नहीं होते हैं, क्योंकि वो एक या एक से ज़्यादा घटक से मिलकर बनते हैं, तो इसलिए उनको मिश्रण कहते हैं। और मिश्रण के घटकों को, घटक का मतलब क्या होता है कि जिन चीज़ों से वो मिलकर बना है, तो मिश्रण से उसके घटकों को अलग-अलग करने के लिए हमें विभिन्न विधियों का प्रयोग करना पड़ता है, जैसे कि छान कर, हाथ से अलग कर कर। जैसे हम घरों में इस्तेमाल करते हैं कि दाल या फिर चावल हमें साफ़ करने होते हैं, तो उससे हम उसके अंदर जो भी अशुद्धि है उसको हम हाथ से उठाकर अलग कर देते हैं। जो भी कंकर है, कोई भी छोटा मोटा, उसको हम हाथ से उठाकर अलग कर देते हैं या छानने की प्रक्रिया से हम उसको अलग कर लेते हैं। और इनको अलग करने का, ये पृथक्करण करने का लाभ क्या है कि उससे प्रत्येक घटक के बारे में हम जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जो भी हमें जानकारी चाहिए उसके बारे में हम वो प्राप्त कर सकते हैं और उसको प्रयोग में भी ला सकते हैं। और विषमांगी मिश्रण को जो पृथक करना है वो आसान होता है। और जो भी ये तकनीक है, जो भी ये विधियाँ हैं, इनको हम प्रतिदिन इस्तेमाल करते हैं और हमें कई बार विशेष तकनीकों का भी प्रयोग करना पड़ता है। तो अब हमें बहुत से क्रियाकलाप दिए हुए हैं, इसमें लगभग आठ नौ क्रियाकलाप दिए हुए हैं, तो हमें बारी-बारी वो पढ़ने हैं। तो जो फर्स्ट दिया हुआ है वो क्या है, रंग वाले घटक डाई को नीले अथवा काले रंग की स्याही से कैसे पृथक कर सकते हैं। जो रंग वाले घटक हैं, जैसे डाई है, उसको नीली या फिर काले रंग की स्याही से हम कैसे अलग कर सकते हैं। इसके लिए आपको जो क्रियाकलाप दिया हुआ है उसमें क्या करना है, एक बीकर लेना है और उसमें जल लेना है, उसको आधा भर लेना है और उसके ऊपर एक रखनी है वॉच ग्लास। ये सारी चीज़ें मैं अभी आपको दिखाऊंगी। पहले हम ये क्रियाकलाप पढ़ लें, फिर मैं इन, आपको ये सारी चीज़ें दिखाऊंगी कि बीकर क्या होता है, वॉच ग्लास क्या होता है। और उस वॉच ग्लास पर हम स्याही की कुछ बूंदें डाल देंगे और फिर उसको गर्म करना शुरू करेंगे। उसको डायरेक्ट हमको गर्म नहीं करना है, वॉच ग्लास को सीधे ही फ्लेम पर नहीं रखना है। हमें क्या करना है, बीकर में पानी लेकर उसको गर्म करना है, मतलब उसके ऊपर रखना है वॉच ग्लास को और फिर उसको गर्म करना शुरू कर देना है। और इसको तब तक गर्म करना है जब तक उसमें परिवर्तन बंद ना हो जाए। जब तक उसमें परिवर्तन हो रहा है, जब तक आपको वाष्पीकरण दिख रहा है, तब तक तो गर्म करते रहना है। लेकिन जब उसमें कोई भी परिवर्तन दिखाई ना दे तब उसको गर्म करना बंद कर देना है और इसको ध्यान से देखना है। ये जैसे इन्होंने दिखाया हुआ है इस तरह से करना है कि नीचे तो ये बर्नर, इसको बर्नर बोलते हैं, जो नीचे जिससे आग निकल रही है उसको बर्नर बोलते हैं। ये नीचे एक स्टैंड रखा हुआ है, स्टैंड के ऊपर इसने क्या रखा हुआ है, बीकर।
और ये ऊपर क्या है इसके? वॉच ग्लास। अब और इसके ऊपर इंक डालनी है और इसको गर्म करते रहना है। वो पानी की जो भाप है वो ऊपर की तरफ जाएगी, जिससे ये गर्म हो जाएगी ये प्लेट। तो वो गर्म होने के कारण उसके जो अंदर का जो पानी है वो भाप बनकर उड़ जाएगा और जो वॉच ग्लास है उस पर सिर्फ और सिर्फ क्या बचेगी? डाई बचेगी। तो अभी इसमें कुछ क्वेश्चंस भी दिए हुए हैं नीचे, ये दिए हुए हैं। आपके विचार में वॉच ग्लास पर से किसका वाष्पीकरण हुआ? किसका वाष्पीकरण हुआ है? पानी का। ठीक है, फिर उसके बाद क्या वॉच ग्लास पर कोई अवशेष बचा है? हाँ बचेगा। और आप क्या प्रतिपादित करेंगे, क्या स्याही एक शुद्ध पदार्थ है या मिश्रण? इससे आपको क्या पता चल रहा है? जब आपने वाष्पीकरण किया तो उसमें से पानी तो नीचे क्या बची है? सिर्फ डाई बची है। यानी जो इंक है वो स्याही जो है वो किस किस का मिश्रण है? पानी का और डाई का। यानी वो एक शुद्ध पदार्थ नहीं है, वो क्या है? एक मिश्रण है। ठीक है, हम पाते हैं कि स्याही जल में रंग का एक मिश्रण है और इस तरह हम विलायक से विलेय पदार्थ को वाष्पीकरण विधि द्वारा पृथक कर सकते हैं, अलग कर सकते हैं। अगर हम वाष्पीकरण की विधि का इस्तेमाल करें तो हम विलायक से जो विलेय है उसको अलग-अलग कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था पहला क्रियाकलाप। अब देखते हैं दूसरा। दूसरा क्या दिया हुआ है हमें? दूध से क्रीम कैसे पृथक कर सकते हैं? हम बाजार से जो दूध लेकर आते हैं वो हमें अलग-अलग तरह का मिलता है, double tone, single tone, full cream. इनमें क्या फ़र्क होता है? इनमें जो फैट है उसकी मात्रा अलग-अलग होती है। फैट को क्या बोलते हैं? वसा। ठीक है, और इनके पैकिंग भी अलग-अलग होती है। हमें पॉली पैक मिलता है, टेट्रा पैक मिलता है। क्रियाकलाप में क्या करना है आपको कि एक टेस्ट ट्यूब यानी परख नली में आपको क्या कर लेना है, थोड़ा सा दूध लेना है और उसको अपकेंद्रीय यंत्र से क्या करना है, उसको 2-3 मिनट तक अपकेंद्रित करना है। और आ, अगर आपके पास अपकेंद्रण यंत्र नहीं है, अपकेंद्रीय यंत्र नहीं है, तो आप जो रसोई में इस्तेमाल करते हैं मथनी या फिर मिक्सी, उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, या फिर आपके घर के पास कोई अगर मिल्क डायरी है तो वहाँ पर जाकर पूछ सकते हैं कि दूध से क्रीम कैसे अलग करते हैं और दूध से पनीर कैसे बनाते हैं। अब आपके पास क्वेश्चन दिए हुए दो कि दूध को मथने पर आपने क्या देखा, जब आप दूध को मथ रहे हैं तो आपने क्या अनुभव किया और दूध में से क्रीम का पृथक्करण कैसे करते हैं। द्रव में कई बार जो ठोस के कण होते हैं वो बहुत ज़्यादा ही छोटे होते हैं, हम उनको छान कर अलग नहीं कर सकते। ठीक है, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें अपकेंद्रण विधि का प्रयोग करना पड़ता है। और इसका सिद्धांत कौन सा है, किस सिद्धांत पर यह अपकेंद्रण विधि कार्य करती है, तो इसमें यह है कि अगर हम किसी द्रव को तेज़ी से घुमाते हैं तो जो भारी कण है वो नीचे की तरफ बैठ जाते हैं और जो हल्के कण हैं वो ऊपर ही रह जाते हैं। ठीक है, ये होता है सिद्धांत पृथक्करण का। इस विधि का जो अनुप्रयोग है, इसकी एप्लीकेशंस हैं वो कहाँ कहाँ पर हैं, हम इसको कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। जो लैब्स होती हैं जहाँ पर ब्लड टेस्ट वगैरह होता है, खून की जांच होती है, तो वहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। घरों में या डेयरी में क्रीम से मक्खन निकालने की प्रक्रिया में इसका इस्तेमाल होता है। और जो हमारे पास घर में वॉशिंग मशीन होती है उसमें जो ड्रायर वाला पार्ट होता है जिसमें कपड़े सुखाए जाते हैं, तो उसमें भी क्या है, यही विधि का प्रयोग होता है, ठीक है। तो ये था हमारा दूसरा क्रियाकलाप। फिर उसके बाद तीसरा क्रियाकलाप क्या दिया हुआ है, दो अघुलनशील द्रवों के मिश्रण को कैसे पृथक कर सकते हैं। दो द्रव हैं वो आपस में घुलनशील नहीं है, जैसे तेल और पानी होता है वो आपस में घुलते नहीं हैं, अगर आप उनको मिक्स भी करते हैं तब भी वो उनके कण अलग-अलग रहते हैं। तो इसके लिए जो क्रियाकलाप दिया हुआ है उसमें क्या है, हमें क्या करना है, इसमें मिट्टी के तेल और जल के मिश्रण को किसमें डालना है, पृथक्करण कीप में। तो इसको क्या बोलते हैं, पृथक्करण कीप। ये रही वो पृथक्करण कीप, ये देखो ऐसी होती है। सिंपल जो कीप इस्तेमाल करते हैं ये वैसी नहीं होती है, ये ऊपर से भी बंद होती है और नीचे भी इसके पास इसमें क्या लगा होता है, एक स्टॉप कॉर्क लगा होता है जहाँ से हम इसमें जो प्रवाह है उसको रोक देते हैं। तो इसमें क्या करना है, हमें इसमें इस मिश्रण को डाल देना ऊपर से खोलकर इस ढक्कन को, तो यहाँ से पृथक्करण कीप में ही आ जाएगा जल और मिट्टी का तेल। अब जिसका घनत्व कम होगा वो तो ऊपर की तरफ रहेगा, जिसका घनत्व ज़्यादा होगा वो नीचे की ओर बैठ जाएगा, ठीक है। इसके अंदर ये मिश्रण डालने के बाद इसको कुछ देर तक रख देंगे, शांत छोड़ देंगे और स्टॉप कॉर्क को खोल देना है थोड़ी देर बाद, और नीचे वाला जो जल है, जल की परत जो है उसको अलग से निकाल लेना है और जैसे ही तेल नीचे पहुंचे तो स्टॉप कॉर्क को बंद कर देना है, ठीक है। इस तरह से हम जल और तेल को अलग-अलग कर सकते हैं और ये किस पर निर्धारित होता है, इनके घनत्व पर, ठीक है। और इसका जो अनुप्रयोग है वो कहाँ-कहाँ होता है इस विधि का, तेल और जल का तो पहले ही आप पढ़ चुके हैं कि तेल और जल के मिश्रण को अलग-अलग करने में, ठीक है। और जब लोहे को पृथक करते हैं धातु शोधन के दौरान, तो वहाँ पे क्या है, जो हल्की स्लैग है, जो धातु मल है, उसको जो मेन हमारे पास लोहा है उससे अलग करने की क्रिया में भी ये इस्तेमाल होती है ये विधि, ठीक है। और ये लिखा भी हुआ है, देखो ये नीचे जो मैंने घनत्व वाली बात बोली है ये इन्होंने लिखी भी हुई है कि इसका सिद्धांत क्या है कि आपस में ना मिलने वाले जो द्रव हैं वो अपने घनत्व के अनुसार विभिन्न परतों में पृथक हो जाते हैं। जो द्रव आपस में घुलते नहीं हैं तो वो कैसे अलग हो जाते हैं, अपने घनत्व के अनुसार, ठीक है।
तो ये था हमारा तीसरा क्रियाकलाप। अब नेक्स्ट देखते हैं चौथा क्रियाकलाप। ये क्या दिया हुआ है? नमक और अमोनियम क्लोराइड के मिश्रण को कैसे अलग कर सकते हैं? ठीक है, हमें ये पता है, हमने पिछले पार्ट में पढ़ा है, जो अमोनियम क्लोराइड होता है उसको गर्म करते हैं तो वो ठोस से सीधे गैस में परिवर्तित हो जाता है। तो अगर हमारे पास नमक और अमोनियम क्लोराइड का मिश्रण है और हम क्या करें, उसको गर्म कर दें, तो इससे क्या होगा, जो अमोनियम क्लोराइड है वो तो गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाएगा और हमारे पास क्या बचेगा, सिर्फ नमक बचेगा। तो इसमें क्या होता है, जो मिश्रण ऊर्ध्वपातनशील होते हैं उनको अलग-अलग हम कर सकते हैं। ठीक है, जैसे अमोनियम क्लोराइड है, कपूर है, नेफ्थलीन है, ये सब क्या होते हैं, ऊर्ध्वपातनशील पदार्थ हैं। तो हम इनको ऐसी अशुद्धियों से अलग कर सकते हैं जो ऊर्ध्वपातनशील नहीं होते हैं। ठीक है, एक तो जैसे मान लो नमक तो है वो ऊर्ध्वपातित नहीं होता है और जो अमोनियम क्लोराइड है वो ऊर्ध्वपातित होता है, तो हम इनको गर्म करके अलग-अलग कर सकते हैं। ये फिर दोबारा से वही बर्नर, ये स्टैंड, ठीक है, ये जो है गोल गोल जो नीचे मतलब ये कटोरी टाइप नजर आ रही है जो, इसको बोलते हैं चीनी मिट्टी की प्याली। ठीक है, चाइना डिश इसको बोलते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद ये कीप रखी हुई है ऊपर, इसको उल्टा करके रखा हुआ है इस चाइना डिश पे, चीनी मिट्टी की प्याली पे, और इसके यहाँ पर क्या लगा रखी है, रुई। ठीक है, और ये चीनी मिट्टी में क्या क्या है, अमोनियम क्लोराइड और नमक का मिश्रण। अब जब इसको आप गर्म करेंगे तब क्या होगा, जो अमोनियम क्लोराइड है वो तो कहाँ चला जाएगा, भाप बन जाएगा। ये रहा यहाँ पे भाप के रूप में है यहाँ पे, ठीक है, और इसकी दीवारों पर चिपक जाएगा जाकर, इकट्ठा हो जाएगा वहाँ पे, और जो नमक है वो कहाँ रह जाएगा, हमारी चीनी मिट्टी की प्याली में, जिसको हम चाइना डिश बोलते हैं। ये हो गए हमारे चार क्रियाकलाप। अब है पांचवा क्रियाकलाप। आज हम पांच ही क्रियाकलाप करेंगे। तो पांचवें क्रियाकलाप में क्या है, क्या काली स्याही में डाई एक ही रंग है? यानी इसमें ये बताना है कि जो स्याही में जो काला रंग होता है, जो डाई है, क्या वो एक ही रंग है या रंगों का मिश्रण है? ठीक है, हमें क्या करना है, एक छानन पत्र की एक पतली परत लेनी है जिसको फिल्टर पेपर बोलते हैं। ठीक है, और उस पे तीन सेंटीमीटर ऊपर पेंसिल से हमें एक रेखा लगानी है, एक लाइन लगानी है, और उसके बिल्कुल सेंटर में, उस लाइन के बिल्कुल सेंटर में हमें क्या लगानी है, इंक की बूंद लगानी है। ठीक है, फिर उसके बाद हमें उसको कहाँ रखना है, एक जार में रखना है या बीकर में या परख नली में रख देना है, जिसमें हमने क्या लिया हुआ है, जल लिया हुआ है। ठीक है, और जल का स्तर क्या होना चाहिए, उस पतली परत से नीचे ही होना चाहिए। जैसे इस चित्र में दिखाया हुआ है कि जल का स्तर जो है वो नीचे होना चाहिए और जो स्याही का निशान है वो क्या होनी चाहिए, उससे थोड़ी ऊपर होनी चाहिए और उसको शांत हमें छोड़ देना है। ठीक है, जैसे ही पानी ऊपर की ओर उठना शुरू होगा तो आपको उसको देखना है ध्यान से कि उसमें क्या-क्या परिवर्तन आ रहे हैं और उनको नोट भी करना है।
अब क्वेश्चन दिए हुए जैसे जैसे जल ऊपर की ओर उठता है, आपने छानक पत्र पर क्या देखा? क्या देखेंगे आप कि जो जल के कण है, जो वो स्याही के कण है, वो भी क्या होंगे, साथ साथ ऊपर चढ़ना शुरू होंगे। जैसे ही किसी भी चीज़ पर आपके मान लो इंक गिर जाती है, पेपर पे इंक गिर जाती है, जैसे पेन से आप लिखते हैं अपनी कॉपी पे, तो अगर उस पर पानी गिर जाता है तो वो क्या हो जाती है, फैल जाती है स्याही, ठीक है। अगर वाटरप्रूफ पेन है तो वो अलग बात है, लेकिन नॉर्मल क्या होता है कि जैसे ही हम स्याही का निशान अगर हम लगाते हैं या फिर लिखते हैं अपनी कॉपी पे, अगर उस पर पानी गिर जाता है, जेल पेन में ज़्यादातर होता है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या आपने छानक पत्र के टुकड़े पर विभिन्न रंगों का अवलोकन किया या नहीं किया, वो आपको देखना है। और रंग के स्थान का छानक पत्र ऊपर की ओर उठने का क्या कारण है, वो जो रंग का रंग जहाँ पर आपने लगाया था तो उसका स्थान ऊपर की ओर उठने का कारण क्या है, ये भी आपको बताना है। जो भी स्याही हम प्रयोग करते हैं उसमें क्या होता है, विलायक क्या होता है, जल, और डाई क्या होती है, विलय, ठीक है। और जैसे ही हम उसको छानक पत्र पर लगाते हैं और उसको जल में रखते हैं तो वो ऊपर की दिशा में उठने लगता है, ठीक है। वो कैसे उठता है, मतलब वो पानी क्या करता है, अपने साथ डाई के कणों को ले जाता है, ठीक है। क्योंकि डाई क्या होती है, दो या दो से ज़्यादा रंगों का मिश्रण होती है, ठीक है। तो जो घटक ज़्यादा पानी में घुल सकता है, मतलब पानी में घुलनशील होता है अधिक, वो तो पानी के साथ तेज़ी से ऊपर उठने लगता है, और जो नहीं होता घुलनशील वो नीचे ही रह जाता है, वो रंग जो है वो नीचे ही रह जाता है। और इस तरह हम रंगों का पृथक्करण कर सकते हैं, ठीक है। और मिश्रण से घटकों को पृथक करने की जो ये विधि है जो हमने इस्तेमाल की है उसको क्या बोलते हैं, क्रोमेटोग्राफी। क्रोमेटोग्राफी जो है कहाँ से आया है, ग्रीक वर्ड से आया है, क्रोमा से। क्रोमा का मतलब क्या होता है, रंग। इस विधि को पहले ही इस्तेमाल किया जाता था रंगों को अलग-अलग करने में, इसीलिए इसका नाम क्या है, क्रोमेटोग्राफी। और ये एक ऐसी विधि होती है जिससे हम क्या करते हैं, ऐसे विलय पदार्थों को भी अलग कर सकते हैं जो एक ही विलायक में घुले होते हैं। इनकी आगे और भी तकनीक है, हमने तो सिर्फ यहाँ पर एक ही इस्तेमाल की है, इसकी अलग-अलग तकनीक है क्रोमेटोग्राफी की जो आप बड़ी क्लासेस में जाकर पढ़ेंगे, ठीक है। अब इस विधि का इस्तेमाल कहाँ कहाँ पे है, जो डाई के रंग होते हैं उनको अलग-अलग करने में, ठीक है, जो प्राकृतिक रंग होते हैं उनसे पिगमेंट अलग करने के लिए, और जो ब्लड में अगर ड्रग्स होते हैं, कोई नशीले पदार्थ होते हैं, उनको भी अलग करने में इस्तेमाल करते हैं। तो ये हो गई आपकी यहाँ तक पाँच एक्टिविटीज़, पाँच क्रियाकलाप आपने आज पढ़ लिए। अगर आपको कोई स्टेप नहीं समझ आता है तो इसको फिर से देखें। Thank you.